परमाडू हथियार का नाम सुनते ही जहन में तेज धमाके के साथ तबाही का मंजर सामने आ जाता है हलाकि कई विससगे मानते हैं कि असल में परमाडू हथियार सांती के हथियार होते हैं जोंकि यूद्ध के मुहाने पर खड़े दो देसों के बीच ये डर का माहौल पैदा कर सांती करवा सकते हैं। भारत के पुरो राष्टपती और मिसाइल मैन के नाम से प्रसिद वैग्यानिक एपी जे अब्दुल कलाम का भी यही मानना था। क्या विनास की इतनी बड़ी कीमत के साथ परमाडू हथियार को सांती का हथियार कहना उचीत हैं। कमेंट कर हमें अपनी राज जरूर बताएं। स्वीडियन के थिंग टैंक, स्टाक होम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टिट्यूट यानि सिप्री ने अपनी वार्षिक रिपोर्ट जारी की है। इसमें परमाडू हथियारों से संबंदित कई अहम जानकारी सामने आई है। और इसी रिपोर्ट से मालूम चला है कि चीन और पाकिस्तान के पास भारत से कहीं ज्यादा परमाडू हथियार है। सिप्री के इस रिपोर्ट के अनुसार मौजुदा वक्त में भारत के पास 156 परमाडू अथियार है और पाकिस्तान के पास 165 और चीन इस मामले में 350 परमाडू हथियारों के साथ भारत से कई कदम आगे है यही वज़ा है कि भारत परमाडू हतियारों से लैस होने के बाद भी चिंतित हो रहा है भारत की पाकिस्तान और चीन इन दोनों देशों के साथ सीमा विबाद दिन प्रति दिन बढ़ता जा रहा है वहीं खतरे की बात ये है कि इन दोनों पड़ुसी देशों में हतियारों और सरकार पर नियंत रड़ इनकी सेना के पास है जो कि भारत के लिए खतरनाक है ऐसे ही इनफार्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सेयर कर दें